एक्सेस 6.4, question 1, using identities, find the following product, question 1 में दिया है 2a plus 7b whole square, 2 इसको हम कैसे solution करेंगे, 2a plus 7b whole square, equal to हम लिखेंगे, इसको पहले हम square करेंगे, 2a square, इसको एक बार square करेंगे, 7b square, इधर plus लगाएंगे, इधर plus लगाएंगे, इन दुनों को multiply करेंगे, 2a into 7b into 2 करेंगे, मतलब इसका identity जो है, इसका identity ऐसा होगा, a plus b whole square equal to हमें मिलेगा, a square plus 2ab plus b square, हमें सिधा क्या करना है, पहले ऐसे जो इससी form में जब रहेगा, मतलब a plus b whole square, इससी form में जब रहेगा, हमें पहले इस part को square करेंगे, next इस part को square करेंगे, इन दोनों को multiply करेंगे, इसकी साथ 2 multiply करेंग और इधर प्लास सिन लगाएंगे इधर जब प्लास सिन होगा दोनों में हम प्लास सिन लगाएंगे इधर जब माइनस सिन होगा तो हम इधर क्या लगाएंगे माइनस सिन लगाएंगे मतलब इधर सेम ही साइन रहेगा तो यह हो गया अभी हम क्या करेंगे इसको स्कॉर 2A whole square का मतलब A square इसके लिए भी है, इसके लिए भी है, 2 को जब square करेंगे तो क्या बनेगा, 4 बनेगा, A को square करेंगे तो A square होगा, next plus 2 into 2 equal तो कितना बनेगा, 4, 4 के साथ 7 को multiply करेंगे तो 28, 28 A into B होगा, plus 7 को square करेंगे तो 49 होगा, B को square करेंगे तो B square बनेगा, यही होगा उसका question b का solution ऐसे होगा इस पार्ट को हम पहले square करेंगे 3 by 7 x square next इस पार्ट को square करेंगे 5 by 4 y square उसके बाद इन्टोनों को multiply करेंगे 3 by 7 x into 5 by 4 into y next क्या करेंगे इधर प्लास न लगाएंगे इधर भी प्लास न होगा इन्टोनों को multiply करने के बाद two से फिर इन्टोनों को multiply करेंगे अभी यह होगया इसका identity मतलब a plus b whole square का identity हमें जब हम break करेंगे तो यह सई होगा मतलब a plus b whole square equal to a square plus 2ab plus b square तो इस form में b square यह form में आ گिया है अभी हम इसको solution करेंगे, मतलब 3 को square करेंगे तो 9 होगा, 7 को square करेंगे तो 49 होगा, x को square करेंगे तो x square, next plus, इधर हम cancel कर सकते हैं, 2 के साथ is 4 को cutting तो 2 times होगा, 7 into 2 equal तो कितना मिलेगा, 14, and 3 into 5 equal तो कितना मिलेगा, 15, तो इसमें x है, इसमें y है, तो हम लिख सकते हैं, x, y, plus, 5 को square करेंगे तो 25, and 4 को square करेंगे तो 16, and y को square करेंगे तो y square, एह ही होगा असका answer, question c का solution, पहले इस part को हम square करेंगे, 2p square, next is part को 3q square, इधर plus in लगाएंगे, इधर भी plus in लगाएंगे, क्योंकि इन दुनों की बीज में plus है, अगर minus होटा, तो हम इधर minus लगाएंगे, इधर नहीं minus लगाएंगे, इधर minus नहीं होगा, मतलब इधर minus होगा, अगर yes in minus होगया, तो इधर minus होगया, मतलब इसका identity A से निकल के आएगा, A minus B whole square equal to, हम क्या करेंगे, इसको square करेंगे, इसको भी square करेंगे, next इन दोनों को multiply करेंगे, A into B, इसकी आगे 2 लगाएंगे, इधर minus है, इसलिए हम पहले minus लगाएंगे, बात में plus लगाएंगे, ऐसे करने से ही इसका identity हमें मिल जाएगा, इस से multiply हमने कर दिया, अभी क्या करेंगे, इसको solve करेंगे, मतलब इसको simplest form में ले जाएंगे, इसको square करेंगे तो 4 होगा, P को square करेंगे तो P square होगा, next प्लास इसी निधर आएगा, 2 तू जा 4, 4 ती जा कितना होगा, 12, 12 P into Q, प्लास 3 को square करेंगे तो 9 होगा, and Q को square करेंगे तो Q square होगा, यही इसका answer है, question D का solution, हम इसी तरह ही इसको solve करेंगे, इस पाट को पहले square करेंगे, 0.4 X square, and इस पाट को next square करेंगे, 0.3 Y square, अभी क्या करेंगे, इन दुनों को multiply करेंगे, 0.4 X into 0.3 Y, next इधर प्लास साइन होगा, इधर प्लास है तो इधर भी प्लास होगा, मतलब प्लास होने से सभी में प्लास ही हाएगा, इन दुनों को हमने multiply किया, उसकी बाद इसको हम, according to our identities, we have to multiply by 2, so 2 से हमने multiply कर दिया, तो अभी इसको हम solve करेंगे, 0.4 X 0.4, इसको जब multiply करेंगे, क्या होगा, 4 X 16 होगा, next, इसको अगर हम चाहे तो इसे भी निकल सकते है, 4 X 16 का 6 केरी कितना होगा, 1 होगा, 4 X 0 equal to 0, 0 plus 1 equal to 1, next, 0 X 4 equal to 0, 0 X 0 equal to 0 बनेगा, finalist का अंचार आएगा, 0, 1, 6, अभी हम decimal point करेंगे, इसमें हम right hand side से left hand side की तरफ decimal point करेंगे, इसमें एक digit के आगे decimal point है, इसमें भी एक digit के आगे decimal point है, टो टो डिजिट के आगे decimal point है, तो इससी त हम इसको भी right hand side से count करेंगे digit को, और two digit के आगे decimal point को place करेंगे, मतलब put करेंगे, तो 1, 2 इधर बनेगा decimal point, तो इसका 0.4 square का value होगा, 0.16, X को जब हम square करेंगे, तो क्या आएगा, X square आएगा, next, plus, इसकी साथ इसको multiply करेंगे, तो कितना होगा, 248, मतलब 0.8 आएगा, next, 0.3 की साथ multiply करेंगे, 3, 4, 24 का 4 carry 2 होगा, 3 into 0 equal to 0, 0 plus 2 equal to 2 होगा, 0 into 8 equal to 0, 0 into 0 equal to 0, अभी हम add करेंगे, इधर 4 आएगा, इधर 2 आएगा, इधर 0 आएगा, decimal point इसमें भी two digit के आगे होगा, क्योंकि इसमें one digit के आगे है, इसमें one digit के आगे है, total two digit के आगे हमें, जो result मिला है, उससी result का two digit के आगे हमें decimal point प्लेस करना है, one two, इधर होगा decimal point, 24 होगया, मतलब 0.24 होगया, इसमें x है, इसमें y है, हम क्या लिख सकते है, xy, plus, next हम 0.3 को square करेंगे, मतलब इस part को square करेंगे, तो 0.3 square का मतलब 0.3 into 0.3 होगा, सो 3-3 से multiply करेंगे, तो 9 होगा, इसमें 3 into 0 equal to 0 बनेगा, and 0 into 0 equal to 0 होगा, 0 into 0 equal to 0 होगा, मतलब finally value आएगा 009, ऐसे आएगा, इसमें one digit के आगे decimal point है, इसमें भी one digit के आगे decimal point है, तो total कितने digit के आगे बनेगा decimal point मतलब कितने digit के आगे रहेगा two digit के आगे one two इधर होगा तो मतलब 0.3 को जब हम square करेंगे तो इसका value आएगा 0.09 and y को जब square करेंगे y square होगा यही इसका answer है तो हम answer लिख सकते है answer equal to इसका value हम लिखेंगे 0.16 x square plus 0.24 xy plus 0.09 y square यही इसका answer है question two using identity is fine तो हमें क्या करना है यह जो question दिया है question को identity यूज़ करके इसका product find करना है मतलब इसका total value कितना होगा उसको find करना है तो इसको हम कैसे कर सकते है 98 whole square इसको अगर हम चाहे तो इसे कर सकते है 90 plus 8 total कितना होगा 98 whole square तो इसको इसके अंदर कौन साब identity आएगा a plus b whole square identity आएगा क्योंकि इसका equal a square plus 2ab plus b square अगर हम इसी formula को जब use करेंगे मतलब यह identity जब use करेंगे इसका answer निकल के आ जाएगा लेकिन 90 को जब square करेंगे 8 को जब square करेंगे तो इसे थोड़ा tough होगा मतलब कठीन होगा तो इसको easy तरीके में भी हम कर सकते हैं मतलब और एक identity use करके वो identity ऐसा होगा 100 minus 2 इसकी equal कितना है 98 square जब करेंगे तो कितना हैगा इसका भी value इससी तरह सेम हैगा मतलब इसका identity होगा a minus b whole square तो इसका value क्या है a square minus 2ab plus b square मतलब हमें क्या करना पड़ेगा इसको हम square करेंगे पहले एक बार इसको भी square करेंगे 2 को इन दोनों को multiply करेंगे 100 into 2 और according to ये 2ab जो part है 2 के according इधर 2 आएगा मतलब formula के according 2 आएगा इधर plus in लगाएंगे और इधर minus in लगाएंगे इससी तरह जब करेंगे ये बहुत ही easy होगा तो इसलिए इसका solution हम इससी तरह करेंगे मतलब ऐसे होगा 100 minus 2 whole square पहले 100 को square करेंगे 100 square मतलब ये a part को square करेंगे next b part को square करेंगे 2 next इन दोनों को multiply करेंगे 100 into 2 next according to 2ab part ये जो 2 formula की according आएगा इसको इसके साथ multiply करेंगे तो इसमें minus है इसलिए पहले minus होगा बाद में इसमें plus होगा तो इसको आप solve करेंगे तो answer हाज आएगा तो 100 को जब square करेंगे तो इसका value कितना आएगा 10,000 होगा minus 2 to the 4, 4 into 100 equal to 400 होगा next plus 2 को जब square करेंगे तो कितना होगा 4 होगा इसकी साथ इसको add करेंगे तो कितना आएगा value 10,004 होगा minus हम 400 करेंगे तो value कि आएगा इधर 4 होगा next इधर 0 होगा इसमें से carry करेंगे तो यह 10 होगा 10 से जब 4 subtract करेंगे तो 6 आएगा इधर 9 है तो इधर 9 होगा यही इसका अंसर है तो इसका equal हम करेंगे 9604 अगर हम इसको भी solve करेंगे तो यही अंसर आ जाएगा Question 2B का solution पहले हम इस part को मतलब A part को square करेंगे A part square next B part को square करेंगे 4Q इसमें formula by heart करने की कोई जोड़ोद नहीं है इन दोनों part को एसे square करेंगे उसके बाद इन दोनों को multiply करेंगे 3P into 4Q next according to formula इधर और एक 2 से हम multiply करेंगे next क्या होगा इसमें minus है तो minus जब होगा पहले minus आएगा बाद में plus होगा इधर plus होगा इधर minus होगा तो अभी हम इसको multiply करेंगे तो इसका value आ जाएगा मतलब इसको simplify करेंगे 3 को square करेंगे तो 9 होगा P को square करेंगे तो क्या आएगा P square होगा मतलब 9p square माइनास 2,006, 6,4 जा कितना होगा, 6,4 जा 24, P into Q होगा, plus 4 को जो जो ब स्क्वार करेंगे 16 आएगा, and Q को जो ब स्क्वार करेंगे Q स्क्वार होगा, यही अंसर है, question C का solution 75 whole square दिया है, तो इसको अगर हम चाहेगे, तो ऐसे भी लेख सकते हैं, 70 plus 5 whole square, तो इसका according कौन सा identity use होगा, A square plus 2AB plus B square, मतलब A plus B whole square की form में हैं यह, तो इसका according यह होगा, अगर हम साहेगे तो ऐसे भी कर सकते हैं, 80 minus 5 whole square, क्योंकि 80 minus 5 equal to 75 भी होगा, तो इसकी according कौन सा identity use होगा, A square minus 2AB plus B square, यह identity use होगा, तो इसको अगर हम ऐसे ही करेंगे, ऐसे अगर करेंगे तो आ जाएगा, जो भी identity use करेंगे, यह और यह इन दोनों में से किसी identity use करने में भी सकांसार आ जाना चाहिए, मतलब A ही जाएगा, तो इसको कैसे करेंगे, 70 plus 5 whole square, next इसको square करेंगे, A square, next B square करेंगे, इन दोनों को multiply करेंगे, 70 into 5, according to 2A भी पाट के, according to 2 इधर multiply होगा, इधर plus है, तो दोनों में plus होगा, तो 5 को जोब square करेंगे, तो कितना होगा, 25, 7 को जोब square करेंगे, तो कितना होगा, 49, इधर 1,0 था, तो इधर 2,0 ऐसे लगाना पड़ेगा, next plus 2 into 7 equal to कितना होगा, 14, मतलब 140 होगा, into 5, तो 5 से जब 14 को multiply करेंगे, तो 70, इधर 0 इधर लगा देंगे, तो 700 होगा, मतलब 700 इधर हमें लिखना पड़ेगा, तो इन सभी बेलो को add करेंगे, क्योंकि सभी में plus है, 4900, 700, and 25, तो answer क्या आएगा, इसमें 5 होगा, इसमें 2 होगा, 9 plus 7 equal to 16, 16 का 6 होगा, केरी कितना होगा, 1 होगा, and 4 plus 1 equal to 5, मतलब इसका total value है, 5, 6, 2, 5, यह ही इसका answer है, question 2D का solution क्या करेंगे, पहले इसको a square करेंगे, मतलब a square की part है यह, तो इसको square करेंगे, यह b square की part है, तो हम 7y whole square से करेंगे, इधर minus है तो पहले हम minus लगाएंगे, और but में क्या लगाएंगे, इधर plus लगाएंगे, इन दोनों को multiply करेंगे, 6x into 7y, और इन दोनों की साथ 2 को हम multiply करेंगे, मतलब according to जो identities है, a minus b whole square, इसकी according क्या आएगा, a square minus 2ab plus b square हैगा, मतलब यह जो 2ab part है, minus में यह minus में रहेगा, plus में यह plus में रहेगा, तो यह होगया इसका equal, तो 6 को square करेंगे तो कितना होगा, 36x square बनेगा, minus, 26 है कितना होगा, 12, 12 into 7 करेंगे, मतलब 2 into 7 equal to 14 का 4, carry कितना होगा, 1 होगा, 7 into 1 equal to 7, plus 1 equal to 8 होगा, मतलब 84 होगा, 84 के साथ हम क्या करेंगे, x, y को multiply करेंगे, 84xy next plus 7 को square करेंगे तो 49 होगा, y को square करेंगे तो y square होगा, यह इसका answer है,